आज की जो ये हमारी वीडियो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन बच्चों के लिए है, उन स्टूडेंट्स के लिए है, कोई नई ज़बान सीखना चाहते हैं, चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज हो, आपको जिस फील्ड में भी आगे प्रोसीड करना पड़ता है तो इंग्लिश लैंग्वेज उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है mostly all around the world. There are three tips जो मैं आप सबके साथ शेयर करूँगा आज यहाँ पर, जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मैं काफ़ी अरसे से इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर या किसी भी किस्म की ज़बान सीखने में या कोई भी नया स्किल अडॉप्ट करने में, चाहे वो वर्चुअल स्किल हो या प्रैक्टिकल लाइफ में आपके करियर में काम आ सकता है, ऐसे स्किल्स के ऊपर मैं बात करता आया हूँ। बीच बीच में थोड़ा सा गैप भी आता रहा कंटेंट प्रोड्यूस करने में, जिसकी एक बहुत बड़ी वजह मेरी एकेडमिक और प्रोफेशनल स्टडीज़ थी। चूँकि वो सब भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट थी तो साथ साथ उसको टाइम देता था मैं, जिसकी वजह से मैं बहुत कम कंटेंट अपलोड कर पा रहा हूँ। लेकिन अब से इंशाल्लाह मेरी ये कोशिश है, मैं पूरा स्केड्यूल अपना डिज़ाइन कर चुका हूँ और मेनली अब ऐसी वीडियोज़ मैं बनाऊँगा कि जो एज अ स्टूडेंट मैंने फ़ेस किया अपनी लाइफ में और एज अ टीचर मैंने फ़ेस किया। चूँकि मैं एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से कनेक्टेड हूँ पिछले छः सात सालों से, मैंने लर्निंग भी की, सीखने का अमल से भी गुजरा, सिखाने के अमल से भी गुजरा, तो कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ और इंशाअल्लाह ताला मैं इन फ्यूचर भी करता रहूँगा। आज की जो ये हमारी वीडियो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए है, उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कोई नई ज़बान सीखना चाहते हैं, चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज हो जो कि बहुत बड़े लेवल पर पाकिस्तान में और अब्रॉड सीखी जा रही है। चूँकि इंग्लिश लैंग्वेज एक डोमिनेंट लैंग्वेज है पूरी दुनिया में और आपको जिस फील्ड में भी आगे प्रोसीड करना पड़ता है तो इंग्लिश लैंग्वेज उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है mostly all around the world. तो बहुत से बच्चे इंग्लिश लैंग्वेज पर फोकस करते हैं। उसके अलावा चाइनीज़ लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है पिछले पाँच छः सालों से पाकिस्तान में, उसका कोरियन लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, जापानीज़ लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। तो जितनी भी लैंग्वेजेस हमारे बच्चे सीख रहे हैं पाकिस्तान में या अब्रॉड या जितने भी लोग इस वक्त सुन रहे हैं, उन सब के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एज अ लैंग्वेज स्टूडेंट, चूँकि मैं भी इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए मैंने स्पोकन यूनिवर्सिटी की अकेडमी ज्वाइन की और जो प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे सबसे ज़्यादा फेस किया या बाकी जितने भी स्टूडेंट्स हैं, हमारे क्लास फेलोज़ थे, हमारे कोलीग्स थे, या अभी भी जो बच्चों को मैं देखता हूँ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम वो फेस करते हैं, that is fear, fear of speaking या hesitation while speaking English language और एनी अदर लैंग्वेज। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जितने भी लैंग्वेज लर्नर्स होते हैं, न्यू लैंग्वेज लर्नर्स होते हैं उनके लिए, कि वो अगर प्रोसीड करते हैं विद द लैंग्वेज, वो लर्न करते हैं तो वो बोल नहीं पाते उस तरीके से जिस तरीके से वो एबिलिटी रखते हैं बोलने की। वो बोलने की बहुत कोशिशें तो करते हैं लेकिन वो डरते हैं बोलते वक्त। अच्छा, सबसे पहले बात करेंगे कि ये डर होता क्यों है, ये हेजिटेशन फील क्यों करते हैं वाइल स्पीकिंग द लैंग्वेज। सबसे पहली बात कि दे आर अफ्रेड जो उनके क्लासमेट्स हैं या उनके कोलीग्स हैं वो उनके ऊपर हंसेंगे। That means definitely no confidence. So ये कॉन्फिडेंस ना होने की एक बहुत बड़ी वजह, चूँकि बिगिनर्स होते हैं तो उस वजह से उनका लेवल लो होता है, तो वो कॉन्फिडेंट इतने नहीं होते कि वो ज़बान में या जो ज़बान वो सीख रहे हैं उसको प्रोसीड कर पाएँ या उसमें अच्छी तकरीर दे पाएँ या उसमें बात कंप्लीट कर पाएँ। तो ये एक बहुत बड़ी वजह है कि कॉन्फिडेंस नहीं होती उनमें और वो ये समझते हैं कि अगर मैं बोलूँगा और मैंने गलत बोला तो मेरे जितने भी क्लास फेलोज़ हैं या हम जितने भी बाकी स्टूडेंट्स हैं या टीचर्स हैं वो मेरे ऊपर हंसेंगे। ये कॉन्फिडेंस ना होने की वजह से वो हेजिटेशन महसूस करते हैं और वो फियर महसूस करते हैं, बोलने वो बोल नहीं पाते उस ज़बान को या प्रैक्टिस नहीं कर पाते अपनी।
तो ये कॉन्फिडेंस ना होना ये एक बहुत बड़ी वजह है। आज हम इंशाल्लाह इसको डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इस कॉन्फिडेंस को बिल्ड किया जाए और अपने आपका लेवल इतना बिल्ड किया जाए कि आप किसी भी ज़बान को आसानी से सीख सको और बोलते वक्त आपको डर महसूस ना हो। अच्छा, देयर आर थ्री टिप्स जो मैं आप सबके साथ शेयर करूंगा आज यहाँ पर, जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया। The first one, keep practicing and don't aim for perfection. ये एक बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है। अ, हमारे अक्सर स्टूडेंट्स जो होते हैं वो इस कॉन्फिडेंस ना होने की वजह से अक्सर ड्रॉप आउट कर जाता है, क्योंकि वो ये समझते हैं मैंने अगर बोलना है तो सब लोगों ने हंसना है, तो इस चीज़ की वजह से वो आहिस्ता आहिस्ता एक दिन आते हैं, दूसरे दिन आते हैं, एक हफ़्ता दो हफ़्ता क्लासेस लेते हैं, फिर उसके बाद ड्रॉप आउट करके चले जाते हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहली बात कि आपने keep practicing, you have to practice again and again. आपने बार बार प्रैक्टिस करनी है, you have to go with the practice session speaking के। आपने बार बार बोलना है, उसको बार बार रिपीट करना है। जितना आप बोलोगे जितना आप उस बात को रिपीट करोगे, उस सेंटेंस को रिपीट करोगे, उन वर्ड्स को रिपीट करोगे, उन वोकेबुलरीज को या एनोनम्स या सेंटोनम्स जितने भी हैं उसको बार बार रिपीट करोगे, so what will you achieve is that कि आप कॉन्फिडेंस बिल्ड कर पाओगे अपना और आपकी स्पीकिंग में फ्लुएंसी आ जाएगी। फिर क्या होगा कि फिर आप रैपिडली बोलते जाओगे कोई भी ज़बान और आप नहीं रुकोगे उसके बीच में। But the first aim for that is, the first tip for that is that you have to keep practicing and don't aim for perfection. हमारे अक्सर स्टूडेंट्स में मैंने नोट किया है कि ज़्यादातर हमारे यहाँ पे बच्चे जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं या न्यू लैंग्वेज लर्नर्स होते हैं, दे एम फॉर परफेक्शन। वो ये कोशिश करते हैं कि वो सेंटेंस परफेक्ट बोल पाएँ। That is wrong. आपने ये एम नहीं करना कि आप सेंटेंस परफेक्ट बोलो, बल्कि आपने ये एम करना है आप ठीक तरीके से बोलो। परफेक्शन में क्या करते हैं वो, अक्सर उनको कोई बात होती है या if they are asked with any question, तो वो सबसे पहले सोचते हैं माइंड में, वो सोचते हैं सोचते हैं कि इसमें मैंने कौन सा वर्ड यूज़ करना है, कौन सा सेंटेंस यूज़ करना है, या कौन सा मैंने वर्ब का इस्तेमाल करना है, या किस सिनोनिम या एंटोनिम का इस्तेमाल करना है। तो वो ये चीज़ें सोचते सोचते, since they aim for perfection, तो ये चीज़ें सोचते सोचते वो वो सेंटेंस डिलीवर नहीं कर पाते जिस तरीके से डिलीवर करना चाहिए, एंड they get hesitant. वो डर जाते हैं उस मौका पर क्योंकि उनके पास वो अल्फाज नहीं होते कि वो बात को डिलीवर कर पाएँ। So keep practicing and don't aim for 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 perfection. अगर आप परफेक्शन के लिए एम करोगे तो आप ठीक तरीके से सीख नहीं पाओगे या आपकी स्पीकिंग में फ्लुएंसी नहीं आएगी। Okay, this was the first step. The second tip, go ahead and practice your listening and reading skills. अब लिसनिंग और रीडिंग स्किल का स्पीकिंग से क्या ताल्लुक है? When you listen to the language you are learning, क्या होता है कि आप उस ज़बान की एक्सेंट को समझ जाते हो। आप वो जो बंदा उस ज़बान में बात कर रहा है, आप उसकी एक्सेंट को, उसकी प्रोनाउंसिएशन को और वो किस तरीके से अल्फाज की सिलेक्शन कर रहा है, इन चीज़ों को आप सीख जाते हो और समझ जाते हो। और जब आप इस पॉइंट के ऊपर फोकस करोगे तो क्या होगा, आपकी स्पीकिंग इंप्रूव होती जाएगी साथ साथ। Now what's with the reading? Reading के साथ ये है <clears throat> कि जब आप रीड करोगे तो अक्सर है, होता है ना हमारे यहाँ पे केपी के साइड में प-, प-, पठानों का लहजा थोड़ा डिफरेंट होता है वाइल स्पीकिंग द लैंग्वेज, और एक्सेंट में उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस होती है, या एक्सेंट के अलावा वो जो है अटकते हैं, बाज़ लोगों की ज़बान अटकती है बोलने में।
तो इन प्रॉब्लम्स को ख़त्म करने के लिए you have to read the language. आप कोई भी बुक उठाओ या कोई भी न्यूज़पेपर उठाओ या उससे रिलेटेड कोई मैगजीन उठाओ और आप उसको पढ़ो डेली बेसिस पर, उसकी रीडिंग करो। रीडिंग करते वक्त आपकी क्या हो गई, आपकी फ्लुएंसी भी बिल्ड होगी, आप फ्लुएंटली जो है उस ज़बान को बोल पाओगे। आप न्यू न्यू वर्ड्स भी सीखोगे, वोकेबलरीज उसमें सीखोगे। सिंस इट्स द रीडिंग, जब आप रीड करोगे तो आपके सामने वोकेबलरीज आएंगे और उन वोकेबलरीज को आप उठाओ, उसके मीनिंग को समझो और उसके मीनिंग के साथ साथ उसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को समझो and then go ahead with how to use that vocabulary in a sentence. तो इससे आपकी reading skill enhance, listening skills भी इनहेंस <clears throat> और ऑटोमेटिकली आपकी जो स्पीकिंग uh, स्किल है वो इन दोनों के साथ इनहेंस हो जाएगी। This was the second point. Let's go for the third tip. The third tip and the most important tip is stay calm while you speak. हमारे यहाँ पे अक्सर ऐसा होता है <clears throat> कि बच्चे जो है वो जल्दी जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं। जब वो बोलते हैं तो रैपिडली बोलते हैं। ये रैपिडली बोलना जो है ये बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है उसके कॉन्फिडेंस को। जब आप रैपिडली बोलते हो तो आप अटकते हो बातों के बीच में। जब आप रैपिडली बोलते हो तो आप वर्ड्स की सिलेक्शन नहीं कर पाते हैं, आप सेंटेंस की सिलेक्शन नहीं कर पाते हैं। एंड दिस इज़ व्हाट जो फियर जनरेट करता है हर इंसान के ऊपर। तो इस फियर को जनरेट करने का हमने मौका ही नहीं देना। इंस्टेड हमने रैपिड की जगह <clears throat> हमने स्लोली एंड ग्रेजुअली बोलना है। So you have to stay calm while you speak. When you stay calm while speaking the new language, आपकी फ्लुएंसी इंप्रूव्ड है इस लेवल पर, इस लेवल पर आपकी फ्लुएंसी इंप्रूव्ड है, आपकी इन, जो वोकेबलरी है उसकी नॉलेज इंप्रूव्ड है, आपकी वर्ड सिलेक्शन इंप्रूव है, सेंटेंस सिलेक्शन आपकी बहुत इंप्रूव है, ईडियम्स भी आप इजीली जो है साथ साथ सीख पाओगे। अगर आप किसी अकेडमी में हो या किसी अंडर एन इंस्ट्रक्टर आप जो है उसको सीख रहे हो तो आप इजीली उसको भी ईडियम्स को भी बिल्ड कर पाओगे। तो क्या होगा इस लेवल पर जब आप इन तीनों टिप्स को फॉलो करोगे तो आपकी English, I can guarantee that आपकी इंग्लिश उस लेवल पर चली जाएगी that you would be able to speak English without any fear, without any hesitation, and you will be able to speak English confidently. जब आप कॉन्फिडेंस के साथ बोलोगे definitely you will be able to make people understand. हमारे अक्सर लोग जो हैं आ, कुछ और पॉइंट्स भी इसमें ऐड करते हैं इंस्ट्रक्टर्स, वो कहते हैं कि आप प्रोनाउंसिएशन के ऊपर और <clears throat> एक्सेंट के ऊपर फोकस करो। Well I say that is not very important. Accent और प्रोनाउंसिएशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, because at the end of the day what you have to do is make the others understand. आपने दूसरों को समझाना होता है। तो अगर आपका एक ऐसा प्रॉपर एक्सेंट ऑलरेडी बन चुका है और आपकी प्रोनाउंसिएशन इस लेवल तक अच्छी है that you are able to make the other person understand through your words और थ्रू योर सेंटेंसेस, तो मैं समझता हूँ इतना काफ़ी है आपके लिए। आपको फर्दर एक्सेंट के ऊपर और प्रोनाउंसिएशन के ऊपर नहीं जाना चाहिए, एक इजाफी बहुत समझ जाता है। But still still if you think that accent is important for you और pronunciation is important for you, so you can go ahead and practice that as well. तो ये कुछ चीज़ें थी, आ, कुछ टिप्स थी जो आ, मैं चाहता था आप सबके साथ शेयर करूँ जितने भी न्यू लैंग्वेज लर्नर्स हैं। <clears throat> और ये ऐसी चीज़ें जो मैंने खुद फेस की है। When I first came here Spoken University, और जब मैं uh, सीखने लग गया था तो ये चीज़ें मैं खुद भी फेस करता था। I used to face fear, I used to face hesitation, मैं बोल नहीं पाता था।
इवन ऐसे मौके भी आए हैं that I was all ready for the speeches और द डिबेट कॉम्पिटिशन्स, बट मैं खड़ा होके पूरा ब्लैंक हो जाता था because I did not have the confidence to speak it. मैं जो है हेजिटेंट होता था और फियर होता था मेरे ऊपर। लेकिन क्या किया मैंने वक्त के साथ साथ इन तीन तीन टिप्स के ऊपर काम किया। सबसे पहला कि मैंने परफेक्शन के ऊपर एम नहीं किया, बल्कि मैंने जो है प्रैक्टिस किया अगेन एंड अगेन। फिर उसके बाद जो है मैंने अपनी लिसनिंग और रीडिंग स्किल को इम्प्रूव किया। और third, that I am calm whenever I speak. I try to be calm. I am not always calm, but I try to be calm. And when you try to be calm, so you are able to uh, proceed with a better performance and you are able to proceed uh, with making the people understand, and that is what the most important thing is. So this was all to share with you. Uh, इंशाल्लाह मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इसी तरीके से वीडियोस अपलोड करता रहूँ अपने एक्सपीरियंस से रिलेटेड, और जितनी भी स्टूडेंट के लिए लर्निंग प्रॉब्लम्स होती हैं जो मैंने एकेडमिक में या प्रोफेशनल स्टडीज़ में या किसी स्किल को इन्हेंस करने में मैंने फेस की, इंशाल्लाह मैं इसके ऊपर वीडियोस बनाता रहूँगा ताकि आप सबकी भी हेल्प हो और मेरी भी साथ साथ इंप्रूवमेंट हो। So this was all for that was all for this video. Thank you so much. इंशाल्लाह आप सबके साथ एक नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।